सोनपुर के जंगल में मीना नाम की चिड़िया रहती थी। वे बहुत ही खूबसूरत चिड़िया थी। उसे अपनी खूबसूरती पर बहुत घमंड था और साथ ही में वो थोड़ा लालची भी थी। लेकिन उसकी शादी बहुत ही साधारण दिखने वाले कालू कौवे से हो गई थी, जिसे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। कालू कौवा जंगल में बाज के ऑफिस में क्लर्क का काम करता था। महीने के पंद्रह दिन वो टूर पर दूसरे जंगल में ही रहता। तनख्वाह भी ठीक ही थी, लेकिन मीना की हर दिन नई नई फरमाइशों को पूरा करने के चक्कर में महीने से पहले ही उसकी सारी तनख्वाह खत्म हो जाती थी। एक दिन की बात है, सुबह का समय था। मीना चिड़िया बिस्तर पर लेटी हुई थी। तभी कालू ने उसे जगाते हुए कहा।
क्या बात है मीना, आज बहुत देर तक सोई हुई हो।
तो क्या करूं, जिसकी किस्मत ही सो गई हो वो जागकर भी क्या करे।
क्या बात है मीना, आज सुबह सुबह ही ताने देने शुरू कर दिए।
तो क्या चाहते हैं आप, सुबह सुबह आपकी पूजा करूं या फिर पैर दबाऊं?
कालू कौवा समझ गया कि मीना चिड़िया को कोई चीज़ चाहिए, क्योंकि जब भी उसे कोई चीज़ चाहिए होती थी वो इसी तरह का नाटक करने लगती थी।
अरे मीना, क्या चाहिए तुम्हें, बोलो ना।
बोल तो ऐसे रहे हो जैसे चांद तारे लेकर आ जाओगे मेरे लिए। कितने दिनों से आपको सोने की रिंग के लिए बोल रही हूँ, लेकिन तुम तो एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देते हो।
अब जितनी हैसियत है मेरी उतना ही तो कर पाऊंगा मैं, और अभी मेरा हाथ तंग है, दो तीन महीने रुक जाओ ना, फिर दिला दूंगा मैं।
तो फिर मुझसे पूछते क्यों हो, आपसे शादी करके तो मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई है।
कालू कौवा क्या करता, बेचारा किसी तरह कर्ज लेकर मीना के लिए रिंग ले आया। लेकिन मीना चिड़िया बहुत ही लालची थी। उसे हमेशा कुछ न कुछ नया चाहिए होता था। इस बीच मीना के पड़ोस में एक नया शादीशुदा जोड़ा मोनू कबूतर और टूनी चिड़िया रहने के लिए आए। जब मीना ने मोनू कबूतर और टूनी चिड़िया को देखा तो उन्हें घूरते हुए सोचने लगी।
वाह, कितना हैंडसम कबूतर है, क्या मस्त कपल हैं दोनों। काफी अमीर भी लग रहे हैं, लगता है बहुत पैसा होगा दोनों के पास। और एक मेरे पति हैं, न शक्ल अच्छी है और न ही कमाई।
मीना को जब पता लगा कि ये जोड़ा बिल्कुल उनके बगल में रहने के लिए आया है तो वो उनसे दोस्ती करने के लिए मचल उठी। खास तौर पर मोनू कबूतर से उसकी दोस्ती करने की बहुत इच्छा थी। एक दिन वो उनके घर गई। उसने दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा मोनू ने ही खोला। सामने से मोनू कबूतर को देखकर मीना उस पर और भी लट्टू हो गई।
जी वो, मैं आपके पड़ोस में रहती हूँ, थोड़ा दूध चाहिए था मुझे।
जी अभी देता हूँ। टूनी, टूनी, जरा कटोरी में दूध तो ले आना।
टूनी दूध लेकर आ गई। मोनू कबूतर ने उसे मीना को देने को कहा। इस बीच मीना की नज़र टूनी के गले में पहने नेकलेस पर गई। उसने अंदाजा लगाया कि ये सोने का ही होगा। टूनी और मोनू दोनों ने मीना को घर के अंदर आने को कहा तो उसने कहा कि फिर किसी दिन। मीना चिड़िया जब दूध की कटोरी लेकर अपने घर गई तो कालू कौवे की नज़र उस पर गई।
घर में तो इतनी सारा दूध पड़ा है, फिर तुम पड़ोस से मांग कर क्यों ले आई?
ये बात आपकी समझ में आ जाती तो आप अपने ऑफिस में क्लर्क नहीं होते।
धीरे धीरे मीना मोनू कबूतर और टूनी से दोस्ती बढ़ाने लगी। जल्द ही वो उनका विश्वास जीतने में कामयाब हो गई। कभी कभी टूनी किसी काम से बाहर गई होती तो वो टूनी की गैरहाजिरी में भी मोनू के पास चली जाती और उससे घंटों बातें करती।
बस करिए मीना भाभी, आप तो हंसा हंसा कर जान ही ले लेंगी।
ऐसा मत कहिए मोनू, आपकी जान हमारे लिए बहुत कीमती है, हम तो आपके लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। एक बार बोलिए तो।
ये आप क्या कह रही है?
आप तो सीरियस ही हो गए, अब आपकी भाभी को आपसे मजाक करने का भी अधिकार नहीं है क्या?
इनडायरेक्टली वो मोनू कबूतर को कई तरह के इशारे भी करती और उसे अपने झूठे प्रेम जाल में फंसाने की कोशिश भी करती, क्योंकि उसे पता था कि मोनू बहुत ही अमीर है और वो उसकी सारी ख्वाहिशों को पूरा कर सकता है। ऐसे ही कुछ और दिन निकल जाते हैं। मीना को कोई मौका नहीं मिल रहा होता मोनू कबूतर को अपने झूठे प्यार में फंसाने का, पर एक दिन किस्मत से उसे यह मौका मिल जाता है। टूनी की माँ की तबीयत खराब होती है, इसलिए टूनी अपने मायके चली जाती है। इधर मीना को जब पता लगा कि टूनी कुछ दिनों के लिए अपने मायके जा चुकी है तो उसने मन ही मन एक प्लान बनाया।
यही सही मौका है मोनू को फंसाने का। कालू भी बाहर है और टूनी भी अपने मायके गई हुई है।
टूनी को मायके गए हुए अभी दो ही दिन हुए थे। रात को मीना मोनू कबूतर के घर जाती है।
क्या बात है मोनू, बहुत देर कर दी दरवाजा खोलने में।
मीना भाभी, वो किचन में खाना बना रहा था, आपको तो पता है ना मुझे बाहर का खाना बिल्कुल पसंद नहीं है।
अरे तो मुझे कह दिया होता, मैं बना देती। लगता है आप मुझे पराया समझते हैं।
नहीं नहीं भाभी, ऐसी बात नहीं है, मुझे खाना बनाना अच्छा लगता है।
लेकिन मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि मेरे रहते हुए आप किचन में खाना बनाएं।
मीना भले ही अपने घर में कम ही खाना बनाती थी, लेकिन यहाँ तो उसका मकसद कुछ और था। वो किचन में गई और उसके लिए फटाफट खाना बनाने लगी। उसने ना सिर्फ खाना बनाया बल्कि मोनू को खिलाया भी। अब तो मीना सुबह शाम उसके घर आती और उसका खाना बनाती। मोनू को मीना का ये स्वभाव बहुत अच्छा लगा। एक दिन
मीना भाभी, मैं आपको क्या कहूँ, सच में आप मेरी बहुत मदद कर रही हैं, नहीं तो खाना बनाना और ऑफिस भी संभालना सच में बहुत मुश्किल काम है।
एक दिन की बात है, मीना सुबह सुबह मोनू के घर आई और कहने लगी,
अरे मोनू, वो क्या है ना कि आज मेरा शॉवर खराब हो गया है, बुरा ना मानो तो मैं आज तुम्हारे बाथरूम में नहा लूं।
मोनू ने हामी भर दी। इधर मीना तो किसी और फिराक में थी। उसने मोनू के बाथरूम में कैमरा छुपाया और उसमें ऑटोमेटिक क्लिक बटन ऑन कर दिया।
थोड़ी देर बाद वह जोर से चिल्लाई। मोनू डर गया कि आखिर क्या हो गया। वो भागा भागा बाथरूम के पास गया। उसे देखकर मीना अचानक से उससे लिपट गई। मोनू को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर हुआ क्या है। इधर कैमरा अपना काम कर रहा था। मीना बहुत देर तक जब उससे लिपटी रही तो मोनू को भी अब अच्छा लगने लगा था, लेकिन अचानक मोनू को लगा कि उससे गलती हो रही है, इसलिए उसने उसे झटके से हटाया।
सॉरी मोनू, वो क्या है ना कि नहाते नहाते अचानक से पता नहीं कहाँ से एक कॉकरोच बाथरूम में निकल आया। उसे देखकर ही मैं डर गई और जोर से चिल्ला पड़ी। मोनू अब भी मीना से अपनी नजरें नहीं मिला पा रहा था। इधर मीना अपने प्लान में कामयाब हो गई थी।
अगले दिन मीना एक लिफाफे के साथ आती है और कहती है,
मोनू मुझे एक लाख रुपये दो वरना इस लिफाफे को तुम्हारी पत्नी को भेज दूंगी। इस लिफाफे में वो फोटो है जो कल तुमने मेरे साथ बाथरूम में खिंचवाई थी।
यह आप क्या बोल रही हो मीना भाभी?
मीना मोनू को सारी बात बता देती है कैसे उसने ये सारा नाटक किया था। मोनू डर जाता है और उसे पैसे दे देता है। अगले दिन वो मोनू से पाँच लाख और मांगती है और मोनू इस बार भी उसे पैसे दे देता है।
मोनू मीना की धमकियों के कारण टूनी के पास जाना चाहता था, तभी मीना आती है और उसे दो लाख और मांगती है। मोनू उसे शाम का देने को कहता है। अब वो मीना से परेशान हो चुका था। वो टूनी को सारी बात बताना चाहता था, हालांकि गलती उससे भी तो हुई थी। मोनू ने बहुत सोचा और उसने टूनी से माफी मांगते हुए उसे सारी बातें बता दी। शाम को मीना पैसे लेने आती है तो वो टूनी को देख चौंक जाती है।
अरे टूनी तुम कब आई?
मीना भाभी मुझे तो आना ही पड़ेगा जब कोई मेरे पति को ब्लैकमेल करेगा। अब आप सच सच बोलेगी या मैं पुलिस को बुलाओ।
पुलिस का नाम सुन मीना डर गई और रोते रोते उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया।
मुझे शर्म आती है आप जैसी औरतों पर जो अपने मतलब के लिए दूसरे मर्दों को फंसाती हैं। कालू भैया में क्या कमी है, वो बेचारे तो आपको हर खुशी देने की कोशिश करते हैं, लेकिन पता नहीं आपको ऐसा क्या चाहिए जो आपका लालच खत्म ही नहीं होता।
मीना को अपनी गलती का एहसास हो गया था। उसने उन दोनों से माफी मांग ली। मोनू और टूनी ने कुछ दिनों बाद अपना घर खाली कर दिया और वो कहीं और रहने चले गए। जब कालू को इन सब चीजों के बारे में पता चला तो उसने भी मीना से अपना रिश्ता तोड़ लिया। इस तरह मीना को अपने लालच की कीमत चुकानी पड़ी।